Hello friends, welcome to Angel Academy. Friends, आज जो हम इस वीडियो में स्टडी करने वाले हैं, जो पढ़ने वाले हैं, वो है लिटरेचर का पार्ट और फर्स्ट फ्लाइट का जो बुक है उसका पहला चैप्टर है अ LETTER TO GOD, जिसे लिखा है जी एल फुएंट्स ने। सो फ्रेंड्स, बिना टाइम गवाए सीधा टेक्स्ट पे आते हैं और शुरू करते हैं। बट वही है कि शुरू करने से पहले हमेशा वाली वही रिक्वेस्ट कि अगर वीडियो में कुछ भी पसंद आए, कुछ भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, इसे बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का यूज़ कर पाएँ। चलिए आइए शुरू करते हैं। अ LETTER TO GOD, भगवान को पत्र। ठीक है, एक पत्र लिखा गया है किसको? भगवान को। आइए स्टार्ट करते हैं। The house the only one in the entire valley, एक घर, घर जो सिर्फ एकमात्र घर था उस पूरी घाटी में, set on the crest of a low hill, जो कहाँ पर स्थित था? एक छोटी पहाड़ी की चोटी पर। From this height one could see the river, इस ऊंचाई से एक आदमी क्या देख सकता था? नदी देख सकता था। And the field of ripe corn dotted with the flowers, और एक आदमी फील्ड देख सकता था, खेत देख सकता था पके हुए फसल का, पके हुए फसल का, ripe corn dotted with the flowers, और उसके मतलब, अ, बिखरे हुए थे उसके चारों तरफ क्या? Flowers, fool, that always promised a good harvest, जो हमेशा ये बताते थे कि फसल बहुत अच्छी होने वाली है या अच्छी हो रही है। The only thing the earth needed was a downpour और एटलीस्ट अ शावर, मतलब सिर्फ एकमात्र चीज़ की ज़रूरत थी, किसकी? मूसलाधार वर्षा की, बहुत अच्छी खासी बारिश या कम से कम एक शावर तो हो जाए, एक बरसात तो हो जाए। थ्रू आउट द मॉर्निंग लेंचो, मतलब पूरी सुबह Lencho who knew his fields intimately, जो अपने खेतों को बड़े ही क्लोजली, बहुत ही अच्छे तरीके से जानता था, had done nothing else but see the sky towards the north east, उसने कुछ नहीं किया बल्कि आसमान की तरफ, उत्तर पूर्व की तरफ देखता रहा आसमान में। Now we are going, really going to get some water woman, अब हम लोग वाकई में कुछ, आ, कुछ पानी मतलब प्राप्त करने वाले हैं, हमें कुछ पानी मिलने वाला है। वुमन, वुमन वो अपनी वाइफ को यहाँ पे कह सकते हैं, या वहाँ पे जो औरत हैं उनकी पत्नी हो या कोई भी रिलेटिव हो, ये मेंशन नहीं है यहाँ पर, आप कह सकते हैं कि वो किसी फीमेल से बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अब वाकई में बारिश होने वाली है। यहाँ वाटर का मतलब बारिश से मतलब है। The woman who was preparing supper replied yes God willing, और औरत जो खाना बना रही थी, ठीक है, जो भोजन तैयार कर रही थी, उन्होंने जवाब दिया क्या? यस, हाँ, गॉड विलिंग, भगवान की इच्छा से। The older boys were working in the field, बड़े लड़के खेत में काम कर रहे थे, while the smaller ones were playing near the house, और जबकि छोटे बच्चे जो थे वो नियर द हाउस घर के पास क्या कर रहे थे? खेल रहे थे। और वो खेल रहे थे कब तक? Until the woman called to them all और तब तक खेलते रहे जब तक कि औरत ने उन्हें बुला नहीं लिया, स्त्री ने जब तक उन्हें बुला नहीं लिया उन बच्चों को। कम फॉर डिनर आओ भोजन कर लो या भोजन के लिए आ जाओ। It was during the meal that ये भोजन का ही समय था जब just just as Lencho had predicted और ये भोजन का ही समय था जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी। प्रेडिक्टेड मतलब भविष्यवाणी करना। Big drops of rain began to fall बड़े बड़े जो बारिश की बूंदें थी वो गिरनी शुरू हो गई। In the north east huge mountains of clouds could be seen approaching उत्तर पूर्व की तरफ़ एक बहुत बड़ा मतलब कह सकते हैं कि बादलों का पर्वत आता हुआ देखा जा सकता था। The air was fresh and sweet हवा जो थी वो बहुत ही ताज़ी और मीठी थी। मीठी का मतलब बहुत ही अच्छी लग रही थी मतलब सुहानी लग रही थी। मीठी का मतलब यहाँ पे आप मिठाई समझ समझ लीजिएगा <laughs> कि बहुत ही मीठी लग रही हो, शुगर या चीनी या कुछ ऐसा नहीं, बल्कि वो हवा बहुत अच्छी लग रही थी। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on the on his body. कह कि हवा जो थी वो बिल्कुल ताज़ी थी और अच्छी थी, सुहानी थी। The man went out for no other reason. आदमी आदमी मतलब हु इज़ द आदमी? आदमी is that Lencho. Lencho went out for no other reason. Lencho बाहर गए, कोई कारण नहीं था, कोई दूसरा कारण नहीं था। कारण क्या था? Than to have the pleasure of feeling the rain on his body. वो चाहते थे कि जो बारिश की बूंदें हैं वो उसका प्लेजर, उसको मतलब एहसास कर सके अपनी बॉडी के ऊपर। And when he return exclaimed, और जब वो वहाँ से भीग करके वापस आए उन्होंने क्या कहा? These aren't rain drops falling from the sky, ये बारिश की बूंदें नहीं गिर रही हैं। दे आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं, ये नए सिक्के हैं। They are new coins. The big drops are ten cent pieces and the little ones are fives. जो बड़ी बूंदें हैं वो दस सेंट की पीस, दस सेंट हैं, मतलब सेंट आप कह सकते हैं कि एक करेंसी है एक कंट्री की। तो जैसे हमारे यहाँ रुपया चलता है, यहाँ पे सेंट चलता है। तो the big drops are ten cent pieces, जो बड़ी बड़ी बूंदें हैं वो टेन सेंट की पीसेज, जैसे हमारे यहाँ कहे कि यार बड़े बड़े बूंदे जो हैं वो दस रुपये हैं and the little ones are fives, और जो छोटे छोटे बूंदे बारिश की हैं वो पाँच रुपये के सिक्के हैं। तो यहाँ पे वही टेन सेंट पीसेस और फाइव फाइव पीसेस बताया जा रहा है। तो उसे उससे कंपेयर किया गया है और बताया गया कि जो बारिश की बूंदें हैं वो टेन सेंट पीसेस और फाइव सेंट पीसेस हैं। विद अ सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन, बड़े ही संतुष्टि वाले भाव के साथ ही regarded the field of ripe corn with its flowers. उन्होंने अपने खेत की तरफ देखा जो पके हुए फसल थे फूलों के साथ, draped in a curtain of rain. वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि आ, पानी की चादर लिपटे हुए हैं, मतलब कि पूरे पानी में भीगे हुए थी वो फसल। But suddenly a strong wind began to blow, लेकिन अचानक बहुत तेज हवा बहनी शुरू हो गई। And along with the rain very large hail stones began to fall, और मतलब बारिश के साथ बहुत बड़े बड़े ओले भी गिरने शुरू हो गए। These truly did resemble new silver coins, और अब ये जो ओले गिर रहे थे भैया, उसको तो उन्होंने टेन सेंट पीसेस बता दिया था और फाइव सेंट पीसेस बता दिया था बिग रेन ड्रॉप्स और स्मॉल रेन ड्रॉप्स के हिसाब से। तो अब क्या है कि this truly did resemble new silver coins, और अब ये वाकई में कैसे दिख रहे थे, नए चांदी के सिक्के की तरह, क्या जो बर्फ के टुकड़े थे। The boys exposing themselves to the rain, जो लड़के थे वो अपने आप को रोक नहीं पाए, वो बारिश में आए। Ran out to collect the frozen pearls, जो जमे हुए मोती थे, पर्ल्स मतलब मोती होते हैं, फ्रोजन मतलब जमे हुए। तो वो जो लड़के थे बारिश में आए, जो और जो ओले थे, ओले को यहाँ पे जमे हुए मोती बताया जा रहा है, वो उनको कलेक्ट करने के लिए बाहर बारिश में आए। It is really getting bad now, तो लेंचो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि अब ये वाकई में बहुत बुरा हो रहा है, ठीक है, बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड द मैन, आदमी ने कहा, I hope it passes quickly, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो ओले पड़ रहे हैं और तेज़ हवा चल रही है जल्दी ख़त्म हो जाए। It did not pass quickly, लेकिन ये जल्दी ख़त्म नहीं हुई। फॉर एन आवर, मतलब एक घंटे तक, the hail rained on the house, जो बर्फ़ के टुकड़े थे, ठीक है, जो ओले थे, वो घर पे, घर के चारों तरफ गिरते रहे। The garden, the hill side, the cornfield, मतलब बगीचे में गिरता रहा, पर्वत के मतलब कि पहाड़ के साइड में गिरता रहा। द कॉर्नफील्ड जहाँ पे फस, पके हुए फसल थे वहाँ पर बर्फ़ के बारिश होते रहे। ऑन द होल वैली, और पूरी घाटी में बारिश होती रही बर्फ़ की। द फील्ड वाज वाइट, जो खेत था वो बिल्कुल सफ़ेद हो गया था। As if covered with salt, ऐसा लग रहा था जैसे कि नमक से ढक दिया गया हो। बर्फ़ गिरे थे लेकिन दिख रहा था जैसे कि नमक से ढक दिया गया हो। Not a leaf remained on the trees, एक भी पत्ता पेड़ पर बचा नहीं था। The corn was totally destroyed, जो फसल था वो पूरी तरीके से नष्ट हो चुका था। The flowers were gone from the plants, और जो फूल थे वो पौधे पर से, पौधों पर से मतलब कि जो अनाज जिसके ऊपर कहते हैं ना कि आ, खेती हो रही है और खेती में जो फसल होती है तो फसल के ऊपर जो चावल धान जिसको बोलते हैं या गेहूं का जो बाल होता है वो आता है, तो वो बिल्कुल झड़ गए थे, वो बिल्कुल नष्ट हो गए थे और फूल बिल्कुल भी नहीं थे प्लांट्स पे। Lencho soul was filled with sadness और लेंचो की जो आत्मा थी वो बुरी दुखी हो चुकी थी, वो उदासी से भर गई थी। When the storm had passed जो जब तूफ़ान खत्म हो गया he stood in the middle of the field and said to his sons वो जाके बिल्कुल खेत के बीचों बीच जाके खड़े हो गए और अपने बच्चों से कहा, क्या अ प्लेग ऑफ़ लोकस्ट्स आपने देखा होगा कि कोरोना के समय में टिड्डों का एक समूह चला था जो फ़सल को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। तो उसी के रेफरेंस में इसे समझिए कि अ प्लेग ऑफ़ लोकस्ट्स मतलब कि एक टिड्डों का जो समूह होता है would have left more than this वो भी इससे ज़्यादा छोड़ गया होता। अगर वो आया होता तो वो भी इससे ज़्यादा फ़सल को नुकसान नहीं किया होता, वो कुछ फ़सल छोड़ दिया होता। The hail has left nothing लेकिन इस आ, ओले ने तो कुछ भी नहीं छोड़ा। This year we will have no corn इस साल हमें बिल्कुल भी कोई फ़सल नहीं मिलेगी। That night was a sorrowful one और वो रात बिल्कुल दुख भरी रात थी। All our work for nothing हमारा सारा काम नष्ट हो गया। There is no one who can help us कोई भी ऐसा नहीं है जो हमारी मदद कर सके। We will all go hungry this year इस साल हम सभी लोग भूखे रह जाएँगे। देखिए ओरल कॉम्प्रहेंशन चेक है, आप चेक कर सकते हैं। What did Lencho hope for Lencho ने क्या उम्मीद की? आप समझ सकते हैं। Why did Lencho say the rain drops were like new coins how did the rain change what happened to Lencho's fields what were Lencho's feeling when the hail stop ध्यान दीजिए what did Lencho hope for Lencho ने क्या उम्मीद की थी? बारिश की। Why did Lencho say the rain drops were like new coins और लेंचो ने क्यों कहा था कि ये नए जो बारिश की बूंदे हैं, वो नए सिक्कों की तरह हैं? इसलिए क्योंकि वो खुश था, वो जो पानी की बूंदें थी, वो उसके फ़सल के लिए बहुत ही यूजफुल थी। How did the rain change rain कैसे बदल गया भाई? तो वो ओले में बदल गया। What happened to Lencho's fields Lencho के फ़ील्ड को क्या हुआ भैया? पूरी तरीके से बर्फ़ इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचा उसके खेतों को और बर्फ़ की बारिश इतनी हुई कि फ़सल के नाम पे कुछ भी नहीं बचा और <clears throat> जो बर्फ़ थे वो इतनी ज़्यादा खेतों पे बरस गए थे, ऐसा लग रहा था कि खेत नमक से ढक दिया गया हो। What were Lencho's feelings when the hail stop Lencho की क्या फीलिंग थी जब ओले बरसना बंद हो गए? तो बिल्कुल वो उदास हो गया था डियर फुल ऑफ़ सैडनेस था और जब ख़त्म हो गया तो लास्ट में जाके वो खेतों के बीच में खड़ा हुआ और उसने अपने बच्चों से कहा कि ओले ने कुछ भी नहीं छोड़ा। A plague of locust would have left more than this कि उन्होंने कहा कि जो टिड्डों का समूह होता वो भी ज़्यादा इससे ज़्यादा छोड़ दिया होता, लेकिन the hail has left nothing तो ये क्वेश्चन थे जिनके आंसर्स मैंने आपसे डिस्कस कर लिए। <clears throat> आइए नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं।
But in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley, there was a single hope, help from God. कह रहे हैं कि but in the hearts of all, सभी के हृदय में, सभी के हृदय में, सभी के दिल में, सभी के मन में, who lived in that solitary house, जो उस एकांत, उस अकेले घर में रहते थे, in the middle of the valley, उस घाटी के बीचों बीच, there was a single hope, एक एक उम्मीद थी, क्या? हेल्प फ्रॉम गॉड, कि भगवान से मदद की, भगवान से मदद मिल जाए। डोंट बी सो अपसेट, परेशान मत हो, even though this seems like a total loss, हालांकि ये बिल्कुल ऐसा दिखाई देता है कि सब कुछ नष्ट हो गया है, बट रिमेंबर, याद रखना, no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता। दैट्स व्हाट दे से, ये वो चीज़ जो लोग कहते हैं, no one dies of hunger, कि कोई भी भूख से नहीं मरता, ये एक कहावत भी है और लोग ऐसा कहते भी हैं। तो ऑल थ्रू द नाइट, पूरी रात, Lencho thought only of his one hope, Lencho ने सिर्फ अपनी एक सोच के बारे में सोचता रहा, एक ही होप जो थी उसके बारे में सोचता रहा, द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान से मदद की, हुज आईज, जिनकी आंखें, as he, as he had been instructed, जैसा कि निर्देशित किया गया था, सी एवरीथिंग, क्या कि भगवान की आंखें सब कुछ देखती हैं, even what is deep in one's conscience, यहाँ तक देख लेती हैं जैसे कि एक आदमी की अंतरात्मा में क्या है, उसके क-, किसी के कंसाइंस में क्या है, उस तरीके से देख रहा था। Lencho was an ox of a man, Lencho बैल के रूप में एक <clears throat> इंसान था। Working like an animal in the fields, वो खेतों में जानवर की तरह काम करता था, but still he knew how to write, लेकिन फिर भी वो लिखना <clears throat> जानता था। द फॉलोइंग संडे, आने वाले संडे के दिन, एट डे ब्रेक, सुबह सुबह, he began to write a letter, उसने लेटर लिखना शुरू किया, which he himself would carry to town, जिसे वो लेकर के वो खुद कस्बे में गया, शहर की तरफ गया, and place in the mail, और उस लेटर को ले जाकर उसने कहाँ डाला, डाक खाने में। It was nothing less than a letter to God, वो कुछ भी नहीं था, बस एक लेटर था, किसको, भगवान को। देखिए नेक्स्ट चलते हैं, क्या लिखा था उसमें, गॉड, ही रोट, उसने लिखा, God if you don't help me, अगर आप मेरी मदद नहीं करोगे, my family and I will go hungry this year, मैं और मेरा परिवार इस साल भूखे रह जाएंगे। I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes. मतलब उसने क्या रिक्वेस्ट की थी कि अगर आप हमारी मदद नहीं करोगे तो हम भूखे मर जाएंगे, इस साल खाने के लिए कुछ भी नहीं है, और मुझे कितने पेसेस की ज़रूरत है, hundred pesos, in order to sow my field, जिससे कि मैं अपने खेत को बो सकूँ एंड टू लिव और अपने परिवार को जीवित रख सकूँ जब तक कि फ़सल अंटिल द क्रॉप कम्स जब तक कि फ़सल उग न जाए। बिकॉज़ द हेल स्टॉर्म क्योंकि ओलो ने और इसके आगे उन्होंने सारी कहानी लिख दी थी। आगे देखिए <clears throat> ही रोट उस पर लिखा हुआ था to God on the envelope लिफाफे पे क्या लिखा हुआ था? भगवान के लिए he wrote to God put the letter inside ठीक है? लेटर को उसने अंदर डाला, लिफाफे के अंदर स्टिल ट्रबल्ड और अभी भी वो परेशान ही था। वेंट टू टाउन कस्बे में गया, शहर की तरफ़ at the post office post office पे गया, पहुँचा ही placed stamp on the letter उसने लेटर पे टिकट लगाया and dropped it into the mail box और उसको कहाँ डाल दिया? मेल बॉक्स में मतलब कि जहाँ पे लेटर डाला जाता है। वन ऑफ़ द एम्प्लॉयज़ मतलब कर्मचारियों में से एक कर्मचारी हु वाज अ पोस्टमैन जो कि एक डाकिया था and also help at the post office जो पोस्ट ऑफ़िस में काम में किसी की मदद भी कर दिया करता था। वेंट टू हिज बॉस वह अपने बॉस के पास गया। लाफिंग हार्टली ज़ोर से हँसते हुए and showed him the letter to God और उसे अपने बॉस को LETTER TO GOD जो भगवान के लिए लेटर लेंचो ने लिखा था, उस लेटर को दिखाते हुए, हँसते हुए गया। Never in his career as a postman had he known that address कह रहे कि अपने पूरे करियर में <clears throat> उस डाकिए ने कभी भी इस पते को नहीं जाना था। ज़ाहिर सी बात है, आप जानते हैं भगवान के पास हम कब जाते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, अगर ये इस दुनिया में है तो वो भगवान का एड्रेस कैसे जानेंगे? तो यहाँ पे लिखा गया है, ज़ाहिर सी बात है, कोई भी नहीं यहाँ पे जो इस दुनिया में है, वो कोई भी एड्रेस नहीं जानता। द पोस्ट मास्टर तो ये कहाँ से जानेंगे एड्रेस? देखिए द पोस्ट मास्टर जो पोस्ट मास्टर था अ फैट एमिएबल फैट मतलब होता है मोटा और एमिएबल मतलब समझ सकते हैं डियर जो फ्रेंडली हो। तो जो पोस्ट मास्टर था, वो थोड़ा सा फैटी पर्सन था फ्रेंडली था और एमिएबल फेलो मतलब कि मजाकिया इंसान, मज़ाक करने वाला इंसान था। अल्सो ब्रोक आउट लाफिंग वो भी ज़ोर से हंसने लगे। But almost immediately he turn serious लेकिन अचानक वो सीरियस हो गए। And tapping the letter on his desk और उन्होंने क्या लेटर को लेटर पे मतलब अपने लेटर को अपने मेज पे रख कर उस पर हाथ से थोड़ा सा उस पर प्रहार करते हुए मतलब धीरे धीरे टैप करना, आप समझ सकते हैं कि कोई चीज़ रखी हो और उस पर हल्का हल्का हाथ से मारना, ठीक है? Tapping the letter on his desk commented उन्होंने कमेंट किया, क्या व्हाट फैथ क्या विश्वास है? I wish I had the faith of the man मैं उम्मीद करता हूँ या मैं सोचता हूँ कि काश यही विश्वास आई हैड द फैथ ऐसा ही विश्वास मेरे अंदर होता जैसा इस आदमी का है। Of the I wish I had the faith of a man of the man who wrote this letter मतलब कि जिस व्यक्ति ने इस लेटर को लिखा है, इसी की तरह विश्वास मेरा भी होता। Starting up a correspondence with God जिसने पत्र व्यवहार शुरू कर दिया। करस्पॉन्डेंस का मतलब होता है पत्र व्यवहार मतलब लेटर से बात करना। Starting up a correspondence with God जिसने पत्र व्यवहार भगवान के साथ शुरू कर दिया। तो क्या कह रहे हैं?
So in order not to shake the writer's faith in God, तो पोस्ट मास्टर ने क्या कहा कि विश्वास जो इस राइटर का है भगवान के अंदर, वो विश्वास खत्म ना हो, हिले ना, डगमगाए ना। The post master came with came up with an idea. Post master एक विचार लाए और उस, उसको बताया उन्होंने क्या कि आंसर द लेटर, कि इस लेटर का जवाब दिया जाएगा। But when he opened it, लेकिन जब उन्होंने उसको खोला, इट वाज एविडेंट, ये स्पष्ट था, एविडेंट मतलब स्पष्ट, क्लियर, ये स्पष्ट था दैट टू आंसर इट, कि उस लेटर का जवाब देने के लिए he needed something more than goodwill. एक लेटर आपके पास आता है डियर, तो आपको लेटर का जवाब लेटर से ही देना होता है, उसमें कुछ खर्च नहीं होता, बस पेन और पेपर चाहिए होता है और एक एनवलप चाहिए होता है। तो लेकिन इन्होंने सोचा कि ठीक है, विश्वास भगवान का बना है तो चलो इन्होंने लेटर भेजा, हम भी लेटर भेज देंगे। लेकिन जब उन्होंने उसको खोला तो ये क्लियर हो गया कि उसका जवाब देने के लिए सिर्फ गुडविल नहीं चाहिए, सिर्फ गुड विशेज या बहुत ही अच्छी अच्छी बातें लिख करके काम नहीं चलेगा, इंक एंड पेपर और पेन पेपर ही नहीं चाहिए, बट उनको पता चल गया कि कुछ और भी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, और वो ज़रूरत क्या थी, hundred pesos. But he stuck to his resolution, लेकिन वो अपने फैसले पे अडिग रहे जो पोस्ट मास्टर थे। He asked for money from his employees, ठीक है, उन्होंने अपने कर्मचारियों से कुछ पैसे भी मांगे कि लाओ भाई आप लोग भी कुछ पैसे दो, उसको हंड्रेड पैसे देने हैं लेंचो को, इस लेटर का जवाब भी देना है। तो उन्होंने अपने एम्प्लॉय से कहा, he himself gave part of his salary, उन्होंने खुद भी अपनी सैलरी का एक हिस्सा दिया। And several friends of his were obliged to give something for an act of charity, और कुछ फ्रेंड्स भी थे उनके जो ओब्लाइज्ड थे कि चलो ठीक है, इस पुण्य के काम के लिए हम भी कुछ पैसा दे देंगे। It was impossible for him to gather together the hundred pesos, और उनके लिए बड़ा मुश्किल था कि एक साथ वो हंड्रेड पेसेस इकट्ठा कर सके। So he was able to send the farmer only a little more than half, इसलिए वो उस फार्मर को आधे से ज्यादा, कितना, आधे से ज्यादा ही पैसे दे पाए। He put the money in an envelope address to Lencho, उन्होंने पैसे को <clears throat> लिफाफे में रखा और लेंचो को, लेंचो का एड्रेस लिख करके उसको, और उस पर and with it a letter containing only a single word as a signature God, मतलब उसमें पैसा डाला, एक लेटर डाला और लेटर में सिर्फ एक सिग्नेचर था जिस पे लिखा हुआ था भगवान। आइए अब इसके क्वेश्चंस को देख लेते हैं। Who और what did Lencho have faith in, मतलब कि क्या विश्वास था और किस पे विश्वास था लेंचो का। व्हाट डिड ही डू, और उसने क्या किया। हु रेड द लेटर, जाहिर सी बात है। What did the post post master do then, देखिए लेंचो का विश्वास किस पर था और क्या था? तो किस पर था? भगवान पे था। और क्या विश्वास था कि वो हमारी मदद करेंगे, हमारे पास पैसे नहीं है, वो हमें मदद करेंगे। What did he do? उसने क्या किया? उसने लेटर लिख दिया। Who read the letter? Letter कौन पढ़ा? तो लेटर कौन पढ़ा था? Post master. What did the post master do then? Post master ने क्या किया? तो पोस्ट मास्टर ने यह फैसला किया कि इस लेटर का जवाब दिया जाएगा। जो लेटर भेजा गया है वो लेटर का जवाब दिया जाएगा, क्योंकि लेंचो का जो विश्वास है भगवान में, वो विश्वास टूटना नहीं चाहिए, वो विश्वास डगमगाना नहीं चाहिए। चलिए नेक्स्ट, द फॉलोइंग संडे, आने वाले संडे के दिन, Lencho came a bit earlier. Lencho थोड़ा सा पहले आ गए, ठीक है, जो हर समय जब आते थे उससे थोड़ा सा पहले आ गए, देन यूजुअल, मतलब यूजुअल टाइम पे जब आते थे उससे थोड़ा सा पहले आ गए, टू आस्क, ये पूछने के लिए, if there was a letter for him, कि क्या उनके लिए कोई लेटर भी है। It was the postman himself, वो पोस्टमैन ही था, who handed the letter to him, जिस पोस्टमैन पोस्टमैन ही था जिसने उनको लेटर दिया। वाइल द पोस्ट मास्टर, जबकि पोस्ट मास्टर जो थे, experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, जो कि पोस्ट मास्टर जो थे वो एक्सपीरियंस कर रहे थे संतुष्टि का, एक ऐसे इंसान की संतुष्टि who has performed a good deed, जिन्होंने अच्छा काम किया था, looked on from his office, और वो अपने ऑफिस से ही खड़े होकर देख रहे थे कि देखो मैंने अच्छा काम किया है, अब जरा देखें, अच्छा महसूस करेंगे, अच्छा फील करें कि हाँ क्या हो रहा है, कैसे मतलब कि कैसा रिएक्शन आ रहा है लेंचो का। Lencho showed not the slightest surprise, Lencho ने जरा सा भी सरप्राइज नहीं दिखाया, जरा सा भी सरप्राइज नहीं हुआ। ऑन सीइंग द मनी, पैसों को देखकर, सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसा उसका विश्वास ही था। जबकि पोस्ट मास्टर को लगा था कि लेंचो जब पैसा देखेंगे तो वो खुश हो जाएंगे, वो शॉक हो जाएंगे कि चलो भगवान ने उनकी मदद की। लेकिन लेंचो को इतना ज्यादा विश्वास था भगवान पे कि जब पैसा आया तो जरा सा भी सरप्राइज नहीं हुआ। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, भगवान ने पैसा तो भेज दिया, it is good. But he became angry when he counted the money, <clears throat> लेकिन वो बहुत क्रोधित हुए जब उन्होंने पैसे को आ, गिना। जब उन्होंने पैसे को गिना तो वो क्रोधित हो गए, बोले अरे God could not have made a mistake, भगवान गलती नहीं कर सकते हैं भाई, भगवान गलती नहीं कर सकते थे। And nor could he have denied Lencho what he had requested, और ना ही वो लेंचो को मना कर सकते थे जो लेंचो ने रिक्वेस्ट किया था। अब देखिए, इमीडिएटली, तुरंत, Lencho went up to the window, Lencho तुरंत कहाँ गए? विंडो पे, to ask for paper and ink, paper लेने के लिए और पेन लेने के लिए। On the public writing table, और पब्लिक सार्वजनिक जो राइटिंग टेबल था वहां पर ही स्टार्टेड टू राइट, वहां बैठ करके उन्होंने लिखना शुरू कर दिया। With much wrinkling of his brow, ध्यान दीजिए, उनके माथे पर ज़्यादा मतलब क्या हो रहा था, रिंकल आ रहे थे, मतलब शिकन आ रही थी उनके माथे पे। क्यों आ रही थी? कॉज्ड बाय द एफर्ट, क्योंकि वो एफर्ट डाल रहे थे। उसका कारण ये था माथे पे शिकन आने का कि एफर्ट वो डाल रहे थे किस लिए? He had to make to express his ideas, क्योंकि उनको अपने विचार को एक्सप्रेस करना पड़ रहा था, इस वजह से उनके माथे पे शिकन आ रही थी। एक्सप्रेस क्या कर रहे थे कि भगवान जी आपने मुझे पैसा दिया, और ये सब सोच सोच के वो लिख रहे थे। व्हेन ही फिनिश्ड, जब उन्होंने लेटर लिख लिया, he went to the window, वो विंडो के पास गए, टू बाय अ स्टैम्प, किस लिए? एक स्टैम्प खरीदने के लिए, टिकट खरीदने के लिए, विच ही लिक्ड, जिसको उन्होंने थूक से ही चिपकाया, and then affixed to the envelope, जिसको उन्होंने किस पे चिपकाया? लिफाफे पे, with a blow of his fist, किससे? अपने मुट्ठी के प्रहार से। The moment the letter fell into the mail box, और वो क्षण जिस समय वो लेटर मेल बॉक्स में आया, the post master went to open it, post master तुरंत कहाँ गए? उसको खोलने के लिए। इट सेड, उसमें लिखा हुआ था क्या? गॉड, भगवान, of the money that I asked for, जो पैसे मैंने आपको, जो पैसे, जो पैसे जो मैंने आपसे रिक्वेस्ट किए थे, ओनली सेवेंटी पीसेस रीच्ड मी। ध्यान दीजिए, सौ पीसेस की डिमांड थी और सत्तर पीसेस उनको मिले थे। और लेटर में ये, चैप्टर में ये डिस्कस हुआ था कि पोस्ट मास्टर सारा पैसा एक साथ अरेंज करने में सक्सेसफुल नहीं हुए थे, वो अनेबल थे, तो उन्होंने आधा से ज़्यादा दिया था। तो अगर ये क्वेश्चन आ गया तो ध्यान रखना है, हंड्रेड पीसेस की डिमांड थी और लेंचो को पैसा सभी लोग कितना भेज पाए थे मिल करके, जैसे पोस्ट मास्टर थे, पोस्टमैन थे, एम्प्लॉयज़ थे, उनके कुछ फ्रेंड थे, और पोस्ट मास्टर ने अपनी सैलरी का भी एक हिस्सा दिया था, तो वो कितने दे पाए थे? सेवेंटी पीसेस। इसको भूलिएगा नहीं, जबकि डिमांड थी हंड्रेड पीसेस की। सेंड मी द रेस्ट। देखिए लेंचो गजब का फैत है, गजब का इंसान है कि यार भगवान से मैंने मांगा है, भगवान कैसे मना कर सकते हैं? भगवान ने सत्तर पीसेस ना, भगवान को लेटर लिखो, उनको बताओ कि मैंने जो हंड्रेड पीसेस मांगा था मुझे सेवेंटी पीसेस मिले हैं, सेंड मी द रेस्ट। ये देखिए, ये देखिए, सेंड मी द रेस्ट, यहाँ पे कहानी खत्म नहीं होगी, आप मुझे बचे हुए पैसे भेजिए। Since I need it very much, क्योंकि सिंस मतलब क्योंकि, I need it very much, मुझे उसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। But don't send it to me through the mail dear. ये यहाँ पे बहुत बड़ी आयरनी देखने को मिलेगी, ये लास्ट लाइन है इस चैप्टर का, बहुत बड़ी आयरनी कि कोई किसी को सपोर्ट करता है और बदले में उसको क्या मिलता है। ध्यान दीजिए, वो कहते हैं ना बड़ी बड़ी विडंबना है हमारे समाज में, तो वही विडंबना देखिए, बड़े ध्यान से समझिएगा। But don't send it to me through the mail, इसे डाक के द्वारा मेरे पास मत भेजिएगा, बिकॉज क्योंकि the post office employees are a bunch of crooks, क्योंकि जो पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी हैं are a bunch of crooks, वो बेईमानों का समूह है। लेंचो, आप देख सकते हैं जिस डाक खाने के कर्मचारियों ने मिल करके सपोर्ट किया, हेल्प किया, पैसे दिए, वही बेईमानों के समूह कहलाए। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन क्या है? लास्ट टू क्वेश्चन से oral comprehension check. Was Lencho surprise to find a letter for him with money in it? क्या लेंचो जरा सा भी सरप्राइज हुए जब उनको लेटर मिला था और उस लेटर में पैसे रखे हुए मिले थे? जाहिर सी बात है, बिल्कुल भी नहीं। What made him angry? किस चीज़ ने उनको नाराज़ कर दिया, किस चीज़ पे वो, वो गुस्सा हुए? तो पैसे हंड्रेड पेसेस नहीं थे, सिर्फ सेवेंटी पेसेस थे, इस बात पे वो गुस्सा हो गए थे। सो फ्रेंड्स, मे बी लिटिल बिट ये चैप्टर वीडियो थोड़ा सा लेंदी ज़रूर हुआ है, बट मैंने पूरी कोशिश की है कि आप एक बार बैठेंगे और 28 से 30 मिनट के अंदर आपको पूरा चैप्टर एक बार में क्लियर हो जाएगा। तो लिटरेचर ये है डियर कि एक बार में जब आप बैठें या दो बार में बैठें तो चैप्टर आप क्लियर करके ही उठें। So that will be good for you, समझने में आसानी होगी और माइंड अपने आप को प्रिपेयर करके बैठेंगे तो जाहिर सी बात है कि हाँ आज इस चैप्टर को ख़त्म करना है या दो वीडियो में ख़त्म कर देना है, तो समझ में भी आएगा और वो अच्छा, अच्छे तरीके से आपके माइंड में एक मैप तैयार करेगा जिसकी वजह से आप एग्जाम अच्छे से दे पाएंगे। So I think it is enough for this video dear. See you in next video. Thank you and जय हिंद।